नमस्कार, मैं Paranjoy Guha Thakurta NewsClick में आपको स्वागत कर रहा हूं। आज मैं लखनऊ में हूं और uttar pradesh का चुनाव के बारे में हम बातचीत करेंगे। मेरे साथ वरिष्ठ पत्रकार आनंदवर्धन सिंह जी हैं, जो संपादक है द पब्लिक की। आनंद जी, इस बार क्या कांटे का टक्कर होने का एक संभावना है कि
नहीं, मैं
आपका जो जो आ, साइकिल साइकिल क्या जल्दी जाएंगे या कमल के ऊपर लोग ज्यादा बटन दबाएंगे?
नहीं मैं नहीं मैं एक तो नमस्कार, थैंक यू सो मच। मैं बहुत स्पष्ट हूँ और जब से चुनाव शुरू हुआ और मेरे हिसाब से टर्निंग पॉइंट था जब स्वामी प्रसाद मौर्य छोड़ के इनको बाहर निकले और अखिलेश को ज्वाइन किए, वहाँ से टर्निंग पॉइंट शुरू हो गया था। और मेरे हिसाब से इस बार एक टीना फैक्टर काम कर रहा है अखिलेश के पक्ष में।
There is no alternative.
There is no alternative, क्योंकि मुश्किल क्या हुई थी कि लोग गुस्सा हैं और वो गुस्सा कई है, उसके हम लोग कई बार चर्चा कर चुके हैं। वो महंगाई है, बेरोजगारी है, कोरोना मिसमैनेजमेंट है, एमएसपी है, बहुत से
लोग गुस्से में है या नाखुश?
गुस्से में है, गुस्से में है, क्योंकि जिसके घर का ऐसा कोई घर नहीं है uttar pradesh में, ऐसा कोई घर नहीं है जिसकी एक्सटेंडेड फैमिली में या एक्सटेंडेड सामाजिक ग्रुप में किसी ने ने की मृत्यु नहीं हुई हो। और मुश्किल कोरोना काल में, और मुश्किल क्या हुई, देखिए मृत्यु हो सकती थी।
कोरोना काल में।
मैं लखनऊ का आपको बताऊं, लखनऊ में जो यहाँ पे शमशान घाट है उसको भैंसाकुंड बोलते हैं, वहाँ पे दो दो दिन की वेटिंग थी और नगर निगम से आके लोग पर्ची काट रहे थे, चालान लगा रहे थे उन गाड़ियां जो खड़ी थी वहां। मतलब ये, ये कौन सरकार है भाई? ठीक है, आप सारे काम करते हैं आप इलेक्शन को देख के, लेकिन आप, आप सारे काम सिर्फ रेवेन्यू आपको लाना वो है, तो लोगों ने वो भूला नहीं है। लोगों ने जिस ढंग से लाशें जलाई गई हैं,
लोग बोलते हैं पब्लिक मेमोरी शॉर्ट, क्या लोग भूल जाते हैं? ये ये छह महीने पहले हुए थे, एक साल पहले हुए थे, डेढ़ साल पहले हुए।
जब घर का कोई मरता नहीं है तो भूल जाते हैं, लेकिन जब घर का कोई मरता है तो वो जल्दी नहीं भूलते हैं। आज किसान आंदोलन क्यों इतना वो पकड़ा हुआ है? अगर modi जी जिस ढंग से इसको मिसमैनेज किए हैं, अगर modi जी इसको बुला के कहे होते भाई सॉरी, आप लोगों ने सात सौ लोगों ने शहादत की और मुझे वो है मेरे घर के वो बच्चे थे, और कुछ भी कर देते। जैसे अखिलेश ने कहा है कि अगर मैं सरकार में आया तो मैं पच्चीस पच्चीस लाख रुपया उनको दूंगा और शहीद स्मारक बनवाऊंगा।
आनंद जी, एक साल आंदोलन के बाद प्रधानमंत्री narendra modi बोला ठीक है, हम कानून रद्द करेंगे। जो कानून अध्यादेश के रूप में कोरोना काल में जून 2020 में लाए थे। फिर आपको मालूम है राज्यसभा में क्या हुआ, विरोधी दल जब बात करने के लिए तैयार थे उनको बात करने का मौका नहीं मिला। मेरा कहना है पहला बार modi जी दो शब्द का इस्तेमाल किया, एक है क्षमा, मगर वो ऐसा बताया कि हम क्षमा मांग रहे कि हम हमारे किसान बंधु का एक हिस्सा को ठीक तरह से समझा नहीं पाया, ये कानून का फ़ायदा में हुआ।
समझाने
एक और शब्द उन्होंने इस्तेमाल किया, तपस्या। मेरे को जितना याद है ये दो शब्द मोदी जी कभी इस्तेमाल नहीं किया अपने भाषण में। ये कित, कितना महत्वपूर्ण है।
मैं नहीं, देखिए, बहुत बहुत स्पष्ट है। जब आप क्षमा मांगते हैं तो आपकी नीयत भी उसी तरह की होनी चाहिए, आपकी बॉडी लैंग्वेज भी उसी तरह की होनी चाहिए। आप खुले दिल से क्षमा नहीं मांग रहे हैं, आप कह रहे हैं क्योंकि मेरी तपस्या में कमी रह गई, मैं आपको समझा नहीं पाया, मतलब मेरी चीजें सही थी, मैं आपको समझा नहीं पाया, इसलिए मैं क्षमा मांग रहा हूं। आपने एक बार भी क्षमा मांगी उन जो 700 लोग शहीद हुए थे, क्योंकि उससे पहले सतपाल मलिक का वो वीडियो आ चुका था जिसमें उन्होंने कहा था कि मुझसे क्या मतलब, वो 500 लोग मरे, मैं क्या करूं।
वो खुद मोदी से क्या बताए, भारतीय जनता पार्टी उनको ने पहले जम्मू एंड कश्मीर, फिर गोवा में, फिर मेघालय में राज्यपाल।
मेघालय और संवैधानिक पद पे बैठा हुआ आदमी है। हम और आप कहते हैं तो कहते हैं कि झूठ बोल रहा है, लेकिन वो तो बैठे हैं, या तो उनको हटाओ या, या कंट्रोल करो। तो वो जो मोदी जी की स्टाइल है ना कि मैं गलत नहीं हो सकता, वो स्टाइल उनकी, उनकी परेशानी का सबब वो स्टाइल है।
आनंद जी देखिए, ध्रुवीकरण पहले भी हुई थी, इस बार भी हुई है। चुनाव का नतीजा बहुत सारे लोग जब बटन दबाते हैं बहुत सारे मुद्दा होता है। तो आप मंदिर मस्जिद के बाद दोबारा सुन रहे हैं काशी विश्वनाथ धाम, फिर अयोध्या के बाद आप आगरा मथुरा के बाद सुन रहे हैं, साथ साथ आप अस्सी फीसदी, बीस फीसदी शमशान घाट, कब्रिस्तान, सब बात चल रहे हैं अभी भी। और इस मुद्दा पहले भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को राजनीतिक फायदा मिला। उनके लिए ये सब मुद्दा क्या है जो आप महंगाई की बात करते हैं, जो आप लावारिस बेरोजगारी बोलिए, आपने लावारिस गाय, आपने ये कोरोना, आपने गंगा में लाश बह रहे, तो आज एक तरह से जो आर्थिक मुद्दा है, अर्थशास्त्रिक जो आर्थिक मुद्दा है, और एक है धर्म, आस्था के नाम में लोग वोट मांग रहे हैं।
बेरोजगारी, लावारिस पशु, कोरोना मैनेजमेंट
तो इस तरह का ध्रुवीकरण पहले भी हुई थी, और जो धर्म का नाम है वोट मांगा uttar pradesh में बार बार जीता, इस बार भी हो सकता है।
हाँ, नहीं, मैं इसको इसलिए नहीं मान रहा हूं, दो चीजें थी, धर्म और जाति। uttar pradesh के चुनाव में धर्म हावी रहता था और 2017 में जो जाति थी उसको बहुत अच्छे से स्टिच किया था। इस बार मैं हरदम कहूंगा कि अखिलेश यादव ने मैच्योरिटी दिखाई है, रिएक्ट नहीं किया है, और उनके अगल बगल भी आप देखिए तो उनके परिवार का कोई आदमी नहीं दिखाई दे रहा। उनके ऊपर एक ठप्पा लगता था कि थोड़ा यादववादी हैं, यादव, और उन्होंने यादवों को कंपेरेटिवली यादव और मुसलमान दोनों को टिकट कम दिए हैं। और मैं ये भी कहूंगा कि uttar pradesh के मुसलमानों ने भी बहुत रिस्ट्रेन दिखाया है। एआईएमआईएम के जो ओवैसी साहब के ऊपर जब गोली चली ये जो अभी हिजाब, आप uttar pradesh में आपने कहीं नहीं देखा होगा किसी ने कोई प्रोटेस्ट किया हो या किसी ने कोई उनके खिलाफ वो बोला हो, कुछ नहीं। They have restrained themselves, क्योंकि मुसलमान बिल्कुल तैयार है, उसको लग रहा है कि उसके साथ बहुत बुरा हो रहा है, उसके साथ। आप 403 सीट में एक कैंडिडेट आपको मुस्लिम नहीं मिलता है और फिर आप कहते हैं सबका साथ सबका विकास।
आनंद जी, भारी बहुमत में पांच साल इन्होंने जीता, 403 में 312 भारतीय जनता पार्टी को मिला। उनका सहयोगी दल अपना दल को अगर जोड़ देंगे तो 322, 323 तक, तो अगर समझ लीजिए 120 विधानसभा क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी हार जाते हैं, फिर भी उनका सरकार बनेगा।
एक चीज फिर जान लीजिए, पिछली बार जब आप इसकी बात कर रहे हैं सहयोगी की, पिछली बार उनके टोटल सहयोगी थे 11 प्लस 8, 11 अपना दल के थे और 8 उन्होंने इनको सुहेल देव की पार्टी को दिए थे, 19। इस बार 33 दिए हैं। उन्होंने अपने को रिड्यूस किया है, वो समझ गए हैं कि वो इस, वो थोड़ा मुश्किल वाली इसमें है। और उनके बहुत इंपॉर्टेंट सहयोगी स्वामी प्रसाद मौर्य, धर्मचंद सैनी, ये सारे लोग निकल के आज ज्वाइन किए हुए हैं सपा को। ब्राह्मण कभी सपा को वोट नहीं देता था, इम्पॉसिबल, ब्राह्मण के लिए सपा को नहीं देते थे वोट। लेकिन आज uttar pradesh, अभी देखिएगा जब ये तो लास्ट जो फेज है, six seventh phase is going to be Waterloo for Bhajpa, it is going to be
ये Purvanchal नहीं, लोग कहते हैं पूर्वांचल इनका घर है, इनका घर है, यहाँ पे किसान आंदोलन का असर नहीं पड़ा।
संभालेगा,
यहाँ तो ठीक है, पश्चिमी uttar pradesh में और कुछ माहौल है जो 2013 में मुजफ्फरनगर में आ, मुसलमान और जाट किसान के बीच जो एक तरह से सांप्रदायिक दंगा लगा था, वो सब बदल गया पश्चिमी uttar pradesh में, पूर्वांचल में नहीं बदला, अवध में नहीं बदला, बुंदेलखंड में नहीं बदला। यहाँ भारतीय जनता पार्टी वापस आएंगे, यही उनके लोग कह रहे हैं
ये उनके लोग कह रहे हैं। देखिए फिर से समझ लीजिए, first phase Jat Muslim, second phase Muslim in the lead, third phase Jat again important factor, fourth phase जो ये फोर्थ फेज जो अवध का फेज बोला जा रहा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट गढ़ है BJP का। इनकी दिक्कत क्या हुई कि this is the phase जहां पे लखीमपुर खीरी में टेनी के लड़के ने वो किया है, लोगों को जो कुचला है।
जिसको जमानत मिल गया।
और, और मुझे ये कहूंगा, मैं ये कहूंगा कि जैसे कभी-कभी क्रिकेट में नहीं होता, उनके दिन अच्छे नहीं चल रहे हैं, उसको जमानत इस, इस समय नहीं मिलता तो इनके लिए ज्यादा अच्छा था।
अरुण जी, मेरा आखिरी सवाल आपसे, जो भी चुनाव का नतीजा होगा ये हमको 10 मार्च को ही मालूम पड़ेगा, मगर इसका असर भारतवर्ष का राजनीति, भारतवर्ष का लोकतंत्र पर क्या पड़ेगा, आपको क्या लग रहा है?
देखिए दो चीजें हैं, डेस्परेशन इसलिए दिखाई दे रहा है कि 2024 से पहले प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होने वाले हैं और अगर uttar pradesh का चुनाव BJP हार रही है तो इनका मनमाफिक प्रेसिडेंट नहीं बैठ रहा है, और अगर इनका मनमाफिक प्रेसिडेंट नहीं बैठ रहा है तो जिस तरह से राज्यसभा में मनमानी करके किसान बिल पास करा लिया था, वो बिल पे प्रेसिडेंट की सिग्नेचर नहीं हो।
मतलब ये सिर्फ राष्ट्रपति चुनाव का बात नहीं है, 2024 में जो लोकसभा चुनाव आए।
मैं कह रहा हूं नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि उससे पहले ही समस्याएं शुरू हो जाएंगी। 2024 का वेट नहीं करना है, समस्याएं इनकी तुरंत शुरू हो जाएंगी। जुलाई में प्रेसिडेंट इलेक्शन है और 2024 निश्चित रूप से इसकी कहीं ना कहीं दिशा को तय करेगा। यूं और मैं it will I will not be surprise अगर चेंज ऑफ लीडरशिप की भी बात होने।
चलिए चलिए अभी समय बताएंगे। आनंदवर्धन सिंह जी धन्यवाद, आपका समय आपने न्यूज़क्लिक का दर्शक को दिया। समय बताएंगे क्या होगा नहीं होगा। आप लोग देखते रहिए न्यूज़क्लिक, सब्सक्राइब कीजिए चैनल में, चैनल को बटन दबाइए, शेयर कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।